चलिए आप सभी लोग अपने दोनों हाथों को रब करें, अपनी आंखों पे लगाएं और धीरे धीरे अपनी आंखें खोलें। आंखें खोलने के साथ ही सभी लोग अपने कैमरास भी खोल लें। प्लीज अपने सभी लोग कैमरास को ऑन करें ताकि मैं आप सभी लोगों को देख पाऊं। चलिए, आज की हमारी क्लास है, एक्चुअली हमारा वेबिनार है reiki के ऊपर। वेबिनार को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों को थैंक यू बोलना चाहूंगी कि आप सब लोग यहाँ पर आए, अपना समय निकाल कर उन सभी चीज़ों के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। और हमारे जो भी हम ऑर्गेनाइजर्स हैं उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम बात करते हैं reiki. Reiki क्या है और वह किस प्रकार हमारे जीवन को अच्छा बनाती है, हमें एक सही दिशा देती है जीवन। Reiki एक प्रकार की कॉस्मिक एनर्जी है, एक पॉजिटिव एनर्जी। डॉक्टर मिकाओ उसी द्वारा इसका जन्म हुआ था। वैसे तो ये विद्या हमारे ही भारत की है, लेकिन हमारे भारत में इस विद्या पर जब कोई काम नहीं हुआ, धीरे धीरे ये विद्या हमारे भारत से लुप्त हो गई और पुनः आविष्कार कर कर ये विद्या फिर से हमारे भारत में आई और अब ये विद्या धीरे धीरे अधिकतर लोग इसके बारे में जान रहे हैं और धीरे धीरे ये फैल रही है। इस ऊर्जा से हम लोग बहुत सारे तरीकों के इलाज करते हैं, मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से। इस एनर्जी से हम इलाज करते हैं। आगे बताने से पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि मैं यहाँ पर reiki ग्रैंड मास्टर हूँ और यहाँ पर मैं एंजल थेरेपी कराती हूँ। इसके अलावा और भी बहुत सारे मोडालिटीज के बारे में मैं जानती हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं सिर्फ reiki सिखाती हूँ और एंजल थेरेपी सिखाती हूँ। ऐसा मैंने आपको इसलिए बोला क्योंकि मैंने बहुत सारी मोडालिटीज को सीखा और बहुत सारी मोडालिटीज के ऊपर काम भी किया, लेकिन मुझे सबसे जो अच्छा लगा, जो मुझे सबसे ज़्यादा जिसने मेरी ज़िंदगी में मुझे जिसका असर हुआ अपने जीवन पर, या जो चीज़ ने मुझे अट्रैक्ट किया, वो ये दो चीज़ें थी। सबसे पहले reiki और फिर एंजल।
reiki ग्रैंड मास्टर यह हमारा कोर्स है। reiki की बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं। मेन जो है वो हमारा उसई reiki है, जो कि हम यहाँ पर सीखेंगे हमारे ग्रैंड मास्टर। उसके अलावा जो भी reiki होती है वो सब वो reiki होती हैं जब लेवल फाइव के अंदर आने के बाद जब हम लोग अपने खुद के सिंबल्स बनाते हैं, फिर उन सिंबल्स को हम सिद्धि करते हैं। 45 डेज से लेकर तीन महीने तक हम उन सिंबल्स की सिद्धि करते हैं। उसके बाद हम उसको मार्केट में या अपनी पर्सनल लाइफ में उतारते हैं, धीरे धीरे उसके ऊपर प्रैक्टिस करते हैं और जब और कुछ समय के बाद फिर वो एक नई reiki के रूप में आपके सामने आ जाता है, जिसमें से जिनके बारे में मैं जानती हूँ, जैसे हमारा हो गया मनी reiki हो गया, वॉलेट फ्लेम reiki हो गया, मैग्नीफाइड हीलिंग हो गया, करुणा reiki हो गया, ये सब मैं यहाँ पे सिखाती हूँ। और भी चीज़ों के बारे में अभी भी सर्चिंग मेरी चल रही है, तो ये सब चीज़ें मैं यहाँ पर सिखाती हूँ। reiki से जुड़ी ये चार पांच जो भी मोडालिटीज मैंने आपको बताई हैं, ये सभी मैं यहाँ पर सिखाती हूँ। ठीक है। अब जैसे कि हमने बात करी कि reiki एक प्रकार की सकारात्मक ऊर्जा है, यहाँ पर हम उनके सिंबल्स को इस्तेमाल करते हैं। क्या आप जानते हैं कि सिंबल्स क्या होते हैं? सिंबल्स हमारे खुद के मैन्युफैक्चर, हम लोग उसको खुद बनाते हैं, खुद हम मेडिटेशंस के द्वारा वो सिंबल्स हमको मिलते हैं और फिर हम उन सिंबल्स को यूज करते हैं। जब हम लेवल फाइव में जाते हैं तो हम अपने खुद के सिंबल्स को प्रोवाइड करते हैं, उनके खुद के सिंबल्स को बनाते हैं। और जब हम उसी reiki के अंदर हम करते हैं तो हमारे जो हिस्ट्री ऑफ सिंबल्स है, जैसे कि हमारा LEVEL 1 में हम लोग चौकड़ी सिंबल का अट्यूनमेंट मिलता है हमारे को, और LEVEL 2 में हम लोग तीन तरीके के सिंबल्स के बारे में जानते हैं, जैसे चौकड़ी, सहेकी, हॉन्चा, जैसोनिन। LEVEL 3 में हमको मास्टर सिंबल का अट्यूनमेंट मिलता है और उसके अलावा जितने भी हम सिंबल्स होते हैं वो सब हम वहाँ पर सीखते हैं। प्लस LEVEL 4 में हमारे अलग तरीके के सिंबल्स हैं। ये सभी सिंबल्स हमें कहाँ से मिले? ये सभी सिंबल हमें डॉक्टर मिकाओ उसी के द्वारा मिले। डॉक्टर मिकाओ उसी को ये सिंबल्स कैसे मिले? डॉक्टर मिकाओ उसी की यात्रा, जब वो एक कॉलेज में प्रोफेसर थे तब से उनकी ये यात्रा चल रही थी। वो आध्यात्म में बड़ा उनका रुचि थी। तो उनके एक स्टूडेंट ने उनसे पूछा कि जब हम लोग किसी को ऐसे आशीर्वाद देते हैं तो हमारे हाथों से एक वाइट कलर की लाइट निकलती है। अगर आपने देखा होगा कि भगवान की मूर्तियों में या भगवान की फोटो में ऐसे वो जब आशीर्वाद दे रहे होते हैं तो वाइट कलर की लाइट निकल रही होती है। तो उनके एक स्टूडेंट ने उनसे पूछा कि ये वाइट लाइट क्या होती है, क्या ये सच में ऐसा होता है?
तो उनके पास इसका कोई जवाब नहीं था। उन्होंने इस बारे में काफ़ी विचार किया, काफ़ी सोचा कि क्या ऐसा सच में होता है। फिर वो इसकी खोज में निकल गए। इसकी खोज में निकले वो पूरा आ, सारा भारत, भारत में तो वो बहुत बाद में आए थे, बहुत सारी कंट्रीज में वो अलग-अलग जगहों पर गए और वहाँ पर उन्होंने इसके बारे में नॉलेज लिया, लेकिन उनको कहीं से भी कुछ भी समझ में नहीं आया। लेकिन उनको ये मालूम चल गया था कि ये जो शक्ति है, ये जो ऊर्जा है, ये हमारे भारत से है। फिर वो भारत आए। भारत में आने के बाद भी बाद उन्होंने भारत की भाषा सीखी, भारत के संस्कृत को पढ़ा, जो भी हमारे शास्त्र हैं उन सब की उन्होंने स्टडी करा, लेकिन उनको फिर भी इसके बारे में कुछ भी नहीं मालूम चला। पर वे ये समझ गए थे कि वो यहीं की है, क्योंकि गौतम बुद्धा जो है मेन, गौतम बुद्धा जी से ये एनर्जी आई है। तो वो ये बिल्कुल समझ चुके थे कि ये एनर्जी यहीं की है, लेकिन वो बहुत ही कंफ्यूजिंग स्टेट में थे क्योंकि उन्हें कुछ उसका आंसर नहीं मिल रहा था। फिर उन्होंने इसके लिए तप करा, तप करा, उन्होंने अन्न जल त्याग दिया। उन्होंने कहा कि मैं तब तक कुछ नहीं खाऊंगा जब तक कि मुझे इसका आंसर नहीं मिलेगा। और वह एक पहाड़ की चोटी पे जाके बैठ गए और 21 दिन तक उन्होंने इसका तप करा। जब 21 दिन तक उन्होंने इसका तप करा तो उनकी भूखे प्यासे, उन्होंने कुछ खाया नहीं और वो बिल्कुल मरने की हालत में आ गए। जब वो बिल्कुल मरने की हालत में आ गए और उनको लगा कि अब तो वो बिल्कुल बचेंगे ही नहीं, अब तो उनकी मृत्यु बिल्कुल उनके सामने है, तो उन्हें उस, उन्होंने उस चीज को भी एक्सेप्ट कर लिया और बिल्कुल अधमरे उसमें वो बिल्कुल लेटे हुए थे। जब वो बिल्कुल लास्ट उस पे आ गए थे तब उनको ऐसा महसूस हुआ कि आसमान से एक ऊर्जा आई है, सफेद रंग की एक चमक रही है एक ऊर्जा। और फिर कुछ उनकी बॉडी में एक अजीब सा करंट उनको महसूस हुआ, एक अजीब सी फीलिंग उनको आई, जो एक बहुत ही खूबसूरत एहसास होता है जब हम लोग रेगुलर मेडिटेशंस करते हैं, तब आप लोग भी उस एहसास को महसूस कर सकते हैं। वो इतना खूबसूरत होता है कि उसको आप शब्दों में मतलब बयां नहीं कर सकते। तो वो एनर्जी जब उनके अंदर उस एनर्जी ने प्रवेश किया तो वो एकदम से उठ के खड़े हो गए और उनको ये आ, समझ नहीं आया कि ये सब कुछ क्या हो गया। वो घबरा गए और वो घबराते हुए फटाफट से वहां से भागे, पहाड़ से नीचे उतरे। और जैसे ही वो नीचे उतरे तो उनको ठोकर लगी, उनके पैरों में से ब्लड आना शुरू हो गया, उनको वहां पे बहुत पेन हुआ। उन्होंने फटाफट अपना हाथ अपने पैरों पे रख दिया और देखा कि उनका जो ब्लड था वो आना बंद हो गया और वहां से उनका जो पेन था वो भी खत्म हो गया। उनको समझ नहीं आया कि ये सब उनके साथ क्या हो रहा है। और फिर वो और नीचे आए, बिल्कुल जब वो नीचे पहुंच गए धरती के ऊपर, पहाड़ से नीचे, तो वहां पर एक महामारी फैली हुई थी। अब वो जो भी व्यक्ति को मिलते, उनको टच करते, उनको उनको जैसे ही उनको टच करते वो व्यक्ति ठीक हो जाता। उनको तब जाके ये समझ आया कि उनके हाथों में अब वो पावर आ चुकी है जिस पावर को वो अब तक ढूंढ रहे। Sorry for this thing. अच्छा, तो उनको ये समझ में आ गया कि उनके हाथों में वो एनर्जी, वो ऊर्जा उनके हाथों में आ गई। फिर वो मेडिटेशन पे बैठे, फिर उनको ये सारे सिंबल्स मिले, फिर उन्होंने इन सब सिंबल्स को इस्तेमाल करा अपने स्टूडेंट्स के साथ मिलकर, और फिर उनके सामने इन सब चीज़ों की एक रिसर्च उन्होंने पूरा किया और उनके सामने इनके रिजल्ट्स आए। उसके बाद फिर धीरे धीरे उन्होंने इस एनर्जी को स्टूडेंट्स को दिया, फिर स्टूडेंट्स ने और स्टूडेंट्स को दिया, फिर और स्टूडेंट्स को दिया। धीरे धीरे कर कर अब ये एनर्जी धीरे धीरे लोग समझने शुरू हो गए। ये एक बहुत ही पावरफुल एनर्जी है और जब हम reiki को सीखते हैं तो reiki के साथ साथ हम एक सकारात्मक शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। सकारात्मक शब्द अपने आप में ही बहुत पावरफुल होते हैं, जो कि हमारे को डबल हमारे को हील करते हैं, हमें डबल उसका फायदा होता है। आप खुद ही सोचिए, अगर कोई आपकी तारीफ करता है तो आपको कितना अच्छा महसूस होता है, आपका मन कितना खुश होता है। और जब आपका मन खुश होता है तो आप सब काम अच्छे अच्छे से करते हैं। और वही कहीं कोई व्यक्ति अगर आपके लिए बुरे शब्दों का इस्तेमाल करता है तो आपको कितनी तकलीफ होती है, और बेवजह आप उन लोगों पे अपना गुस्सा निकाल देते हैं जिसको जिसको आप मतलब घर में अपने बच्चों पर, अपनी फैमिली के ऊपर, क्योंकि आप अंदर से परेशान होते हैं, डिस्टर्ब होते हैं। क्या कभी आप लोगों ने समझा है कि हमें गुस्सा क्यों आता है? गुस्सा एक प्रकार का हमारा नेगेटिव थॉट प्रोसेस होता है। जब हमारे बस में कोई चीजें नहीं होती तो हमें गुस्सा आना शुरू होता है।
तो वो नेगेटिविटी और पॉजिटिविटी, देखिए एनर्जी एक ही होती है, एनर्जी के रूप दो होते हैं, एक सकारात्मक और एक नकारात्मक। तो यहाँ पर हम एक सकारात्मक ऊर्जा के ऊपर काम करते हैं, reiki के अंदर काम करते हैं। लेकिन reiki सीखने से पहले मैं सभी को ये कहना चाहती हूँ कि आपके अंदर वो करने के लिए तड़प होनी चाहिए, उस लेवल पर पहुंचने के लिए तड़प होनी चाहिए। सीखते तो बहुत सारे लोग हैं, लेकिन उस मुकाम तक पहुंचते बहुत कम हैं। तो उस मुकाम पर पहुंचने के लिए आपको बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ती है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो फिर आप उस मुकाम को हासिल नहीं कर सकते। कोई भी जीवन में कुछ भी हम करते हैं, उस सभी चीजों के लिए हमको बहुत प्रैक्टिस की जरूरत है। reiki के अंदर आपको शुरू में बहुत ज्यादा काम करना पड़ता है, LEVEL 1 के अंदर, LEVEL 2 के अंदर, LEVEL 3 के अंदर, ये तीन लेवल्स में आपको काफी मेहनत करनी पड़ती है। उसके बाद जब आप LEVEL 4 तक जाते हैं और जब अगर आपने ये तीनों लेवल्स को बहुत अच्छे तरीके से कर लिया तो LEVEL 4 में आपके लिए बहुत इजी हो जाता है। LEVEL 1, LEVEL 2, LEVEL 3। LEVEL 1 में आपको सबसे ज्यादा मेडिटेशंस पर काम करना पड़ता है। LEVEL 1 के अंदर ऐसे कोई ज्यादा, अ, कोर्स नहीं है, लेकिन मेडिटेशंस के ऊपर आपको काम करना पड़ता है। जो हम twenty one body, 24 body parts की हीलिंग करते हैं LEVEL 1 के अंदर, वो हमारी टोटल 1.5 घंटे की हीलिंग होती है। अगर आप वो कर लेते हैं तो आगे के लिए आपके लिए सारे एनर्जी, मतलब आप उसके बाद कम से कम भी करेंगे तो ठीक है। एक लेवल पे आने के बाद आपको सिर्फ 5 मिनट की हीलिंग ही आपके लिए काफी होती है, लेकिन आपको शुरुआत करनी पड़ती है 24 बॉडी पार्ट्स की हीलिंग से। अब 24 बॉडी पार्ट्स हीलिंग क्या होती है? जब एक बच्चा इस दुनिया में आता है, जब वो जन्म लेता है, तब वो बड़ा ही प्योर सोल होता है, पवित्र आत्मा होता है। आप हमेशा नोटिस करेंगे जिनके घर में भी छोटे बच्चे हैं, जब भी आपके मन में किसी तरह का कोई गुस्सा होता है या आप बड़े उदास हैं, आप जब उन बच्चों के साथ में बैठते हैं, उन बच्चे को गोद में लेते हैं, तो आपको बड़ा अच्छा फील होता है, है ना। चाहे आपके उनके माता-पिता से कितनी भी दुश्मनी हो, कितनी भी नाराजगी हो, लेकिन जब आप उस बच्चे के साथ मिलते हैं तो आपके अंदर भी एक बच्चापन आ जाता है, आपको एक खुशी का एहसास होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बच्चों का ऑरा बहुत ही सेंसिटिव होता है, बहुत ही प्योर सोल होता है, क्योंकि उनके अंदर किसी प्रकार का कोई छल कपट नहीं होता। लेकिन जैसे जैसे वो बच्चा बड़ा होता है, आसपास के वातावरण की वजह से उसके थॉट प्रोसेस में चेंज आता है, कुछ वो अपने कर्मा जो पीछे से लेकर आता है उसकी वजह से उसके थॉट प्रोसेस में चेंज आता है। और धीरे-धीरे जब वो बच्चा बड़ा होता जाता है तो जो हमारे 24 बॉडी पार्ट्स की जो हम हीलिंग करते हैं वो हमारी बॉडी के हीलिंग सेंटर्स होते हैं, है ना।
धीरे धीरे वहां पर ब्लॉकेजेस आनी शुरू हो जाती है और जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है, ग्रो करता जाता है, तो उसकी पास की बहुत सारी ऐसी मेमोरीज होती हैं, कुछ इस बर्थ की मेमोरीज होती हैं, कुछ लास्ट बर्थ की मेमोरीज होती हैं, आसपास का माहौल होता है, एक्सपीरियंसेस होते हैं, उसके ऐसे विचार बन जाते हैं। नेगेटिव माहौल अगर उसको मिल जाता है उसके आसपास से, तो उसके इस तरीके के कुछ नेगेटिव विचार बन जाते हैं जो एक ब्लॉकेज उसके जीवन में आ जाता है और फिर उसकी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती हैं, वो स्ट्रेस आ जाता है, डिप्रेशन आ जाता है। तो सबसे पहले जो हम काम करते हैं उन्हीं 24 बॉडी पार्ट्स के ऊपर काम करते हैं, उन्हीं 24 बॉडी पार्ट्स को हम हील करते हैं, ताकि जो उन 24 बॉडी पार्ट्स के ऊपर किसी भी प्रकार की जो नेगेटिविटी है, जो ब्लॉकेज है, वो रिमूव हो जाए। जब वो हमारी वहां से हम उस चीजों को रिमूव कर देते हैं और पूरी तरीके से अपनी बॉडी को सकारात्मक ऊर्जा से भर लेते हैं, तब फिर हम हमारे चक्रास के ऊपर काम करते हैं। वैसे तो हमारी बॉडी में हमारे बहुत सारे चक्र होते हैं, 114 चक्र होते हैं, लेकिन जो हम काम करते हैं वो हम हमारे 7 चक्रास पर काम करते हैं। जैसे हमारा रूट चक्र होता है, सबसे जो हमारा टेल बोन पर होता है हमारा रूट चक्र होता है, उसके बाद हमारा सैक्रल चक्र, फिर सोलर प्लेक्सस, हार्ट चक्र, थ्रोट चक्र, थर्ड आई और क्राउन चक्र। हम अपने सभी चक्रास के ऊपर काम करते हैं। ये सभी चक्रास अगर हमारे बैलेंस हैं तो हमारे जीवन में हम सब कुछ पा सकते हैं। जो हमारी कुंडलिनी अवेकन होती है वो भी यहीं से होती है। तो हम अपनी जिंदगी में सब कुछ पा सकते हैं। और अगर हमारे इन चक्रास के अंदर ब्लॉकेज आ जाती है तो हमारे जीवन में जितने भी दुख और तकलीफ है वो इन्हीं 7 चक्र के ऊपर निर्भर करती है। तो हम सबसे ज्यादा जो हमारा काम होता है वो हमारे 7 चक्रास के ऊपर होता है। हर एक मोडालिटी के अंदर ही वो 7 चक्रा पे काम करते हैं, चाहे वो आप कोई भी मोडालिटी को उठा लीजिए, आप किसी भी मोडालिटी को देख लीजिए, सब पे 7 चक्रा पे काम किया जाता है। और अगर हम जैसे reiki के अंदर अपने 7 चक्रा के ऊपर काम करते हैं, उनको बैलेंस करते हैं, उसके बाद हम कार्मिक हीलिंग करते हैं। कार्मिक हीलिंग जो हमारे पीछे से चली आ रही, जो हमारे जन्मों से चली आ रही, जो हमारी दुख हैं, तकलीफें हैं, परेशानियां हैं, जो ब्लॉकेजेस हैं, जिनकी वजह से इस जीवन में हमको चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से हम लोग जब अपनी कुंडलियां देखते हैं तो हमारे ग्रहों की जो नकारात्मक पोजीशंस होती हैं वो भी हमारे कर्म अनुसार ही हमें मिलती है ना। जो हमने पीछे से अपने कर्मा जोड़ के आते हैं उसके अकॉर्डिंगली हमारे जो नक्षत्र होते हैं, हमारे जो ग्रह होते हैं, इस जन्म में हमारे कुंडली के अंदर बनकर आते हैं। देखिए, हम उसको हम ये नहीं कहते हैं क्योंकि हम भगवान नहीं हैं, हम एक व्यक्ति हैं, एक इंसान हैं, हाँ कि हम उसको बदल देंगे, लेकिन हाँ हम उसको कोशिश कर सकते हैं ठीक करने की।
अपने सेवन चक्रास को एनर्जाइज करके, अपने सेवन चक्रास पर काम करके, कार्मिक हीलिंग करने के बाद हम उन चक्रास को, अब वो सॉरी, हम हमारे ग्रह नक्षत्रों को ठीक कर सकते हैं। जैसे आप सुनते हैं बहुत सारे लोगों के ऊपर काला जादू, ब्लैक मैजिक, ईवल आई, इस सभी चीजों को हम reiki से ठीक कर सकते हैं। reiki से काम कर कर उसको ठीक कर सकते हैं। बेसिकली नेगेटिविटी हम जो होती है वो क्या होती है? ये हमारे विचारों की होती है, हमारे सोच की होती है। नजर क्या होता है? जब कोई व्यक्ति हमको ऐसे कुछ नजरों से देखता है या हम पर हाय डाल देता है तो वो एक नजर दोष आ जाता है। जब हम reiki करते हैं, जब हम रेगुलर एक, एक हायर एनर्जीज के साथ रहते हैं, मेडिटेशंस करते हैं, अपने ऑरा के, अपने सेवन चक्रास के ऊपर काम करते हैं, अपने ट्वेंटी फोर बॉडी पार्ट्स के ऊपर काम करते हैं, तो ऑटोमेटिकली हमारा ऑरा जो होता है वो स्ट्रांग हो जाता है। और जैसे जैसे हमारा ऑरा स्ट्रांग होता है, हर प्रकार की नेगेटिविटी हमारे बाहर निकल जाती है। और रही बात ब्लैक मैजिक, ब्लैक मैजिक बहुत सारे तरीकों का होता है। तो जो नॉर्मल तरीके से हम उसको ठीक कर सकते हैं, लेकिन उसको ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको उस पर विश्वास करना पड़ेगा कि इससे आप उसको ठीक कर सकते हैं। अगर आपके अंदर वो विश्वास नहीं है तो आप कुछ भी नहीं कर सकते, और अगर आपके अंदर वो विश्वास है तो आप सब कुछ कर सकते हैं। तो आप बड़ी से बड़ी हीलिंग को भी कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों के अंदर ये डर होता है, या जो लोग स्टार्टिंग में करते हैं उनको ये डर होता है कि अगर वो इस तरह की कुछ हीलिंग्स करते हैं तो उनके जीवन पे उसका नेगेटिव प्रभाव पड़ेगा, या फिर हीलिंग करने से आप किसी के कर्मास के अंदर चले जाते हैं, आप किसी के ऑरा के अंदर जाते हैं, तो आपको जीवन में उसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। देखिए, इम्पैक्ट पड़ता है, लेकिन इम्पैक्ट तब पड़ता है जब आपकी एनर्जी लो होती है, जब आपने अपने ऊपर तो काम किया नहीं और आप दूसरों के ऊपर काम करने चले, तो आप तो आपकी जिंदगी पे उसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। लेकिन अगर आपने पहले अपने ऊपर काम किया है, पहले अपनी एनर्जीज को हाई हाई करा है, अपने अंदर के ब्लॉकेजेस को बाहर निकाला है, फिर आप किसी के लिए भी हीलिंग कर सकते हैं, किसी के लिए कुछ भी कर सकते हैं। आपके जीवन पे उसका कोई भी नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, बल्कि ये एक पुण्य का काम है कि आप किसी की हेल्प कर रहे हैं। परमात्मा ने आपको चुना है किसी की मदद करने के लिए, किसी की हेल्प करने के लिए। अगर आप उसको उस नजरिए से सोच कर हेल्प करेंगे किसी की, इस तरह हीलिंग्स करेंगे। हेल्प बहुत सारे तरीके से होती है, पेड़ पौधों की हेल्प करना, उनको reiki देना, एनिमल्स को हेल्प करना, आपदाएं आती हैं जो नेचुरल डिजास्टर्स होते हैं, इन सब चीज़ों के लिए आप वहाँ पर हीलिंग भेज सकते हैं ताकि वहाँ पर सब शांति बना रहे। इस तरीके से भी एक आप यूनिवर्स को तो आप दे ही रहे हैं, साथ में आप एक सोसाइटी को भी हेल्प कर रहे हैं, है ना। जैसे एक सोल्जर होता है, हमारी मदद करता है, हमारी हेल्प करता है सरहद पे खड़े होकर, यहाँ से आप भी वही काम कर रहे हैं। बस आपकी इंटेंशन वो होनी चाहिए कि आप किसी की मदद कर रहे हैं, एक समाज की हेल्प कर रहे हैं। और नेचुरल बात है ना, जब हम देते हैं, जिसको हम देते हैं, कुदरत हमको वही हजारों करोड़ों गुना लौटा कर हमको भेजती है, according to law of attraction. तो एक बार हमारे साथ ज्वाइन करिए, सीखिए, जानिए और अपनी जिंदगी को तो आप पहले खूबसूरत बनाएंगे ही, साथ में दूसरों के जीवन को भी खूबसूरत बनाएंगे। और उससे भी बड़ी बात यह है कि जब हम लोग हीलिंग्स करते हैं, जब हम लोग इन एनर्जीज के साथ रहते हैं, तो उसका पॉजिटिव जो असर आता है ना, आप देखेंगे कि आपके घर के लोगों पर भी उसका पॉजिटिव असर होगा। क्योंकि आपकी एनर्जीज जब आपके शरीर से, जब आपका ऑरा, आपकी हर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड होती है ना हमारे आसपास में, तो जब आपकी एनर्जीज वहां से बाहर आती हैं, आपका ऑरा जब बढ़ जाता है, तो आपके आसपास के जितने भी लोग होते हैं उन सब पर उसका इफेक्ट आता है। बहुत सारे ऐसे केसेस में होता है कि अ, अगर मतलब फैमिली के अंदर घरेलू झगड़े होते हैं, अगर आप चुप, कहते हैं ना एक चुप सौ सुख, ऐसे बोला जाता है ना, लेकिन आप चुप तो हो जाते हैं पर अंदर ही अंदर घुटते जाते हैं। लेकिन जब आप इन सब चीजों के बारे में जानते हैं, इन सब चीजों को प्रैक्टिस करते हैं, अपने ऊपर काम करते हैं, तो फिर क्या होता है, फिर आप घुटते नहीं हैं, तब आप समझदार हो जाते हैं, तब आप बड़े हो जाते हैं, आप चीजों को समझने लगते हैं, आप उसको यूनिवर्स पर छोड़ देते हैं। जब तक आप सरेंडर नहीं करते तब तक कुदरत भी आपका साथ नहीं देती। याद रखिए ये बात, जब तक आप कुदरत को अपने आप को समर्पित नहीं करेंगे, कुदरत आपका साथ नहीं देगी, चाहे आप जितने मर्जी उपाय करें। आप जो भी उपाय करेंगे उससे आपको कुछ दस परसेंट पांच परसेंट रिलैक्सेशन मिलेगा, लेकिन वो ठीक नहीं होगा। अगर आप अपने जीवन की तकलीफों को ठीक करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ही मेहनत करनी पड़ेगी, आपको ही काम करना पड़ेगा, वरना नहीं हो सकता।
ठीक है, जब आप किसी को समर्पित करते हैं, और आपको मैं ये बता देना चाहती हूँ कि किसी भी चीज का भी अगर किसी व्यक्ति ने आपको बहुत हर्ट करा है, आपने अपना जीवन उसको दे दिया और उसने आपको बहुत तकलीफ दी, चाहे वो बच्चे हों, हस्बैंड हो, वाइफ हो, इन लॉज हो, माता पिता हो, कोई बहुत गहरा दोस्त हो, ऑफिस में आपका बॉस हो, को, कोई भी, ठीक है, कोई भी, आपने अपना जीवन उसको समझ, मतलब जीवन इन द सेंस कि आपने अगर सपोज करो आप ऑफिस में काम कर रहे हैं तो आप हंड्रेड परसेंट अपना दे रहे हैं, आपके ऊपर काम का लोड आता ही जा रहा है, आता ही जा रहा है, आता ही जा रहा है, उसके बाद भी आपकी कहीं तारीफ नहीं है, आपको कोई पूछ नहीं रहा, because we all are human beings, हमको हर कोई चाहता है कि हमारे लिए लोग अच्छा बोले। ठीक है, आप अपने घर में हैं, अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, लेकिन आपकी वैल्यू नहीं है। कई जगहों पे आप बोल सकते हैं, लेकिन कई जगहों पे आप नहीं बोल सकते। कई जगहों पे बोलने से चीजें ठीक हो जाती हैं, लेकिन कई जगहों पे बोलने से चीजें और खराब हो जाती हैं। तो क्या होता है ना, हम अंदर ही अंदर घुटते जाते हैं, और जब हम अंदर ही अंदर घुटते जाते हैं तो हमारी वाइब्रेशन भी वैसी हो जाती है। और फिर ऊपर से कोई आकर आपको बोल दे कि यू फॉरगिव, सबको माफ कर दो, it is very very difficult. आप माफ नहीं कर पाए क्योंकि अंदर से बहुत दर्द में। और जब व्यक्ति अंदर से दर्द में होता है, एक व्यक्ति ने आपको बहुत तकलीफ दी, आप उसको लेकर बहुत दर्द में हैं, बहुत तकलीफ में हैं, तो आप उसको कैसे माफ कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। और क्या होता है, वो धीरे धीरे हमारे ब्लॉकेज बन जाते हैं। जैसे आप सोचिए, आप उसको रिलीज ही नहीं कर पाते हैं, एक मुट्ठी बांधकर आपने उसको रख लिया है अपने दिमाग के अंदर, अपने विचारों के अंदर, अपने दिल के अंदर। और आप भगवान से कहते हैं, मतलब आप उसके अलावा कुछ भी प्रार्थनाएं करते हैं भगवान से, जो भी देखो, अगर उस व्यक्ति ने आपको तकलीफ दी है तो कहीं ना कहीं उसके साथ भी आपके कुछ ऐसे पास कर्मास हैं, तभी वो व्यक्ति आपके जीवन में आया और आपको दर्द, दर्द दे रहा है। ठीक है, और आपने उस दर्द को मुट्ठी बांध के अपने अंदर संभाल लिया कि इसने मेरे साथ ऐसा किया, इसको मैं बताऊंगा, ये अपना आपको समझता क्या है, वगैरह वगैरह, ऐसी हमारे मन में फीलिंग्स आती है, है ना। लेकिन कुछ होता नहीं है। फिर हम सोचते हैं यार भगवान भगवान कुछ नहीं होता, भगवान तो हमारे कुछ सुनता ही नहीं है, छत्तीस का आंकड़ा है हमारा उसके साथ, हम मंदिर नहीं जाते, हम पूजा नहीं करते।
और हम और डिप्रेशन में चले जाते हैं, चले जाते हैं, चले जाते हैं, और उसी डिप्रेशन के साथ हम ये संसार भी छोड़ देते हैं और वही डिप्रेशन, वही दुख, वही तकलीफ हमारे साथ अगले बर्थ में भी आ जाती है, है ना। तो उसे हमें यहीं पे खत्म करना है। वो जो हमने मुट्ठी बांध के अपने दिमाग, अपनी सोच, अपने विचारों में जो चीजों को समा लिया है, उसको हमें खोल देना है, रिलीज कर देना है। अब हम उसे कैसे रिलीज करेंगे यही हम सीखेंगे, यही हम सीखेंगे। हम अपनी कॉर्ड्स को कैसे कट कर दें हर एक उस व्यक्ति के साथ। सिंपल वे है, वैसे तो नॉर्मल हम बोलते हैं हम इस तरह करो आपकी कॉर्ड कट हो, लेकिन उसके पीछे एक बहुत बड़ी साइंस है। जब हम वो चीजों को सीखेंगे, जब हम वो मेडिटेशंस करेंगे, वो फॉरगिवनेस मेडिटेशंस, लोगों हमने फॉरगिव करना है। जब हम पूरी तरीके से रिलीज हो जाएंगे तब कुदरत हमारा साथ देगी, वरना कुदरत भी हमारा साथ नहीं देगी। और इसका बहुत बड़ा अच्छा उदाहरण हमारे को महाभारत में जो लोगों ने देखा होगा, अधिकतर आप सभी लोग उसके बारे में जानते ही होंगे। जब द्रौपदी जी का जब चीर हरण हुआ था, तो जब उनको लेकर आया गया था, उनके दुशासन ने उनका जब वो पकड़ा साड़ी, तो वो सारे जितने भी सभा में लोग बैठे थे वो सबके पास गई, सबके आगे उन्होंने हाथ जोड़े, प्रार्थना करी कि उनको बचा लिया जाए। लेकिन सब लोग वहां पे नतमस्तक थे, सब लोग वहां पे चुप थे, कुछ नहीं बोल पा रहे थे और शर्म से सबके सर झुके हुए थे। <clears throat> जब वो बिल्कुल थक गई, हार गई, उनको लगा कि अब तो कोई मेरी मदद नहीं करेगा, तो उन्होंने जो पल्ला था साड़ी का, जो ऐसे पकड़ कर वो जगह सबसे मदद मांग रही थी कि मेरी मदद करो, तो उन्होंने उस पल्ले को छोड़ दिया और बोला कि हे कृष्ण, जैसी तुम्हारी इच्छा, अगर तुम चाहते हो कि ऐसा ही हो तो ऐसा ही होगा। और फिर वो कृष्ण नाम लेते हुए सारे मतलब घूमती गई, घूमती गई, और दुशासन उनका साड़ी खींचता गया, खींचता गया, खींचता गया, और वो साड़ी खत्म ही नहीं हुई। और फिर इस तरीके से भगवान ने उनकी रक्षा करी। बाद में उन्होंने भगवान से पूछा कि हे प्रभु, आप पहले क्यों नहीं आए? जब मैं सबके पास अपने लिए मदद मांगने के लिए गई थी, आप मेरे पास क्यों नहीं आए? तब आप तब बिल्कुल लास्ट में आए आप। तो भगवान ने कहा उससे पहले तुमको विश्वास था कि तुम अपने आप को बचा लोगी, इसलिए तुमने मुझे बुलाया ही नहीं, तुमने तो मुझे बुलाया ही सबसे आखिर में, और जब तुमने मुझे बुलाया तो मैं तुम्हारे पास आ गया।
तो कहने का मतलब क्या हुआ कि समर्पण, आप जब तक समर्पित नहीं करेंगे अपने उस गुस्से को, अपनी उन सब चीजों को जो आपने बांध के रखी है अपनी मुट्ठियों में, अपनी सोच में, जब आप उसको खोल देंगे तो कुदरत अपने आप आपकी सब टेंशन को दूर कर देगी। अपने आप वो वो व्यक्ति आपके पास आएंगे जिन्होंने आपको तकलीफ दी, दर्द दिया, आपसे माफी मांगेंगे। आपको कुछ नहीं कहना पड़ेगा, वो खुद ब खुद आएंगे, क्योंकि आपकी एनर्जीज ऐसे सेंड होंगी, है ना। तो ये सब चीजें हम सीखेंगे। और सिंबल्स जो हमारे बहुत ही पावरफुल, जिसको मैंने बोला कि वो बहुत ही पावरफुल होते हैं। सिंबल्स की अपनी एक एनर्जी होती है। रोजमर्रा के जीवन में हर एक धर्म के अंदर बहुत सारे तरीके के रिचुअल्स होते हैं, मंत्र होते हैं। उन सभी जो मंत्रास होते हैं, हर एक सिंबल के अंदर साढ़े चार लाख मंत्र की पावर होती है, जिसको हम नॉर्मल जीवन में हम नहीं कर पाते हैं। इनफैक्ट हमें पता ही नहीं होता कि हम क्या करें। और दूसरा, हमारे बहुत सारे धर्म हैं, कोई किसी धर्म को मानता है, कोई किसी धर्म को मानता है, कोई किसी धर्म को मानता है, बंदा मैस हो जाते हैं चीजें, वो हो नहीं पाती, है ना। अब एक लड़की है, शादी अपने घर से वो कुछ और संस्कार लेके आती है, दूसरे घर जाती है तो कुछ और संस्कार हो जाते हैं, चीजें बड़ी कॉम्प्लिकेट हो जाता है, ये करूँ कि वो करूँ, वो करूँ कि ये करूँ, बंदा करता ही नहीं। ऐसा होता है बहुत सारे लोगों के साथ ये चीजें होती हैं। कुछ लोग तो अपनी चीजों पे अड़े होते हैं कि हमें करना ही है, लेकिन कुछ लोग नहीं कर पाते। पर ये सब जो हम सीखते हैं कि जो हमारे सिंबल्स हैं, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। ये हर एक सिंबल के अंदर साढ़े चार लाख मंत्र का पावर होती है, जो हम रोजमर्रा जीवन में नहीं कर सकते। जब हम ये चीजों को सीखते हैं, हमारे सारे चक्रास के ऊपर हर एक एक सिंबल्स को स्थापित करते हैं, तो वो ऑटोमेटिकली हमारे अंदर वो सारी पावर्स समा जाती हैं। तो इसलिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही अच्छी एक विद्या है। तो मैं चाहूंगी कि आप सभी लोग इसको ज्वाइन करें, इसको सीखें और अपने जीवन को अच्छा बनाएं। चलिए अभी हम थोड़ी सी बात करते हैं कि क्या-क्या हमारे कोर्स में आएगा।
देखिए आप लोगों को नजर आ रहा है ना? ठीक। देखिए LEVEL 1 के अंदर हमारा Introduction of Reiki, जो कि हम अभी भी काफी हद तक कर चुके हैं। History of Reiki, Reiki principle. हमारी reiki में 5 प्रिंसिपल्स होते हैं जिनके ऊपर हम बात करेंगे LEVEL 1 के अंदर। Aura cleaning, Aura cleaning का प्रॉपर मेथड मैं आपको,
क्या होती है? क्या होती है?
Aura cleaning में आपको प्रॉपर
क्या होती है?
Aura cleaning हम, अ, उसके अंदर पूरा ऑरा, Aura cleaning का मेथड करते हैं। पानी को कैसे हमने चार्ज करके पीना है, खाने को हम कैसे चार्ज करते हैं, और जैसे कि हमें नॉर्मल बुखार हो जाता है तो उसको आप कैसे reiki से ठीक कर सकते हैं।
तो उसको क्या कहते हैं?
बुखार, हम reiki से कैसे अपने आप को बुखार ठीक कर सकते हैं। देखिए बुखार किसी भी प्रकार की कोई बीमारी नहीं होती, बुखार हमको अवेयर करता है कि अब हमारे को ये कुछ प्रॉब्लम होने जा रही है या हमारी बॉडी में ये चीजें इम्बैलेंस हो रही हैं, ये सॉल्ट इम्बैलेंस हो रहे हैं, तो उस चीज को आप कैसे ठीक करें। तो जब हमारे को हर कल थोड़ा थोड़ा जब बुखार होने से पहले जो हमें ऐसे फीलिंग होनी शुरू हो जाती है, तो वहीं पर हम अगर अपने ऑरा को क्लीन करते हैं, क्योंकि वो सबसे पहले कोई भी बीमारी हो वो हमारे ऑरा में आती है, अगर आप वहीं से उसको रिमूव कर देते हैं तो वो आगे नहीं आती। और अगर वो फिर भी आपकी बॉडी के अंदर प्रवेश कर जाती है, आपको हो जाता है, तब भी आप हीलिंग्स के माध्यम से जो चीज़ आपको एक महीने में जिसका असर आना होता है, उसका हीलिंग से आप उसको 10 दिन में, एक हफ्ते में, 15 दिन में आपको उसका असर मिल जाता है। तो ये सब चीजें हम सीखेंगे। और हमारा Live Meditation होता है मॉर्निंग के अंदर, जिसकी हम, अ, जो भी हमारे टाइमिंग्स होंगे वो हम क्लास के अंदर डिस्कस कर लेंगे सभी लोग। अ, वैसे तो नॉर्मल हमारा 5 टू 6 होता है, लेकिन आजकल थोड़ा विंटर्स है तो 5:30 टू 6:30, फिर भी हम एक बार क्लास में डिस्कस कर लेंगे, जहाँ पर हम पूरा अपने 24 बॉडी पार्ट्स की हीलिंग करेंगे। जैसे मैंने अभी आपको बताया 24 बॉडी पार्ट्स हमारी बिल्कुल शुरुआत होती है। जैसे हमारे को हर एक एक ब्लॉकेज को रिमूव करेंगे, उसके बाद ही हम सेवन चक्रा पर जाएंगे। तो ये हमारा हीलिंग लाइफ चलती है, आप लोग हमारे साथ ज्वाइन कर पाएंगे। LEVEL 2 के अंदर हम लोग अपने गोल्स को कैसे मैनिफेस्ट करना है, ये सब चीज़ें हम सीखते हैं। अपने सबकॉन्शियस माइंड को कैसे ट्रेंड करना है ये हम सीखते हैं, क्योंकि हमारा बिलीफ सिस्टम जो होता है वही हमको जीवन में आगे बढ़ाता है। अगर हमारे बिलीफ सिस्टम में किसी तरह के कोई भी ब्लॉकेजेस हैं तो हम अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ सकते। तो हमें वो सारे ब्लॉकेजेस को किस प्रकार से रिमूव करना है, ये सब चीज़ें हम, हम सीखेंगे। उसके अंदर power of intention, financial relationship, ये सब कुछ हम LEVEL 2 के अंदर सीखेंगे। Prevent yourself from accidents and all negative forces, create a powerful healing water, psychic shield to prevent self, family, business and home. किस तरीके से हमें अपने परिवार को बचाना है, अपने आप को किस तरीके से हम आ, अपने एक साइकिक फील्ड बनाकर अपने साथ रखेंगे ताकि हमें किसी भी प्रकार की कोई नेगेटिविटी ना आ पाए। Black magic, planet, fear of black magic, fear of planets, ये सब हम उसके अंदर सीखेंगे। टेलीपैथी करना सीखेंगे कि किस तरीके से हमने अपनी बातों को दूसरों तक पहुंचाना है। डिस्टेंस हीलिंग सीखते हैं और इसके अंदर हम तीन सिंबल्स के बारे में जानेंगे। Symbol number 1, symbol number 2, symbol number 3। Actually हम इनका नाम मैंने शायद पहले ले चुकी हूँ, लेकिन बार बार हमें सिंबल्स के नाम पब्लिकली नहीं लेने चाहिए, क्योंकि सिंबल्स ही हमारे मेन है जिसकी हम पूजा करते हैं, तो हमें उसको बहुत संभाल के रखना चाहिए, एक गुप्त ज्ञान की तरह हमें उसको संभाल के रखना चाहिए। तो वो सारे सिंबल्स हम सीखेंगे और डिस्टेंस हीलिंग सीखेंगे कि कैसे आप दूसरों के साथ कनेक्ट होकर हीलिंग कर सकते हैं। LEVEL 3 में हम सीखते हैं साउंड हीलिंग। जैसे अभी मैंने बोला कि साउंड हीलिंग, जैसे अगर आपके अंदर बहुत नेगेटिविटी, आपके अंदर बहुत नेगेटिव थॉट्स आते हैं कुछ, तो आप घंटी बजाते हैं ना, हम मंदिर की घंटी भी बजाते हैं, तो उससे भी हमारा जो इन्वायरमेंट होता है वो बहुत ही अच्छा हो जाता है, बहुत ही खूबसूरत हो जाता है। एकदम से सब नेगेटिविटी बाहर आ जाती है और हम पॉजिटिव उसमें आ जाते हैं। तो हम वो सीखेंगे। तिब्बतन बॉल, जिसका जो तिब्बतन बाउल्स होती हैं उसको हम इस्तेमाल करेंगे। हालांकि तिब्बतन बाउल्स का अपना एक अलग पूरा कोर्स होता है, बट यहाँ पर हम उतना ही जानेंगे जितना कि हमारे को एक हीलिंग के अंदर जिसकी जरूरत होती है। तो उन सब चीज़ों से हम सीखेंगे। विश बॉक्स बनाना हम सीखेंगे, स्पेशल पावर्स हम जानेंगे जैसे मेडिटेशंस के माध्यम से, ठीक है।
साइकिक अटैक क्या होता है। साइकिक अटैक नॉर्मल जगहों पे साइकिक अटैक नहीं सिखाया जाता, क्योंकि साइकिक अटैक को वो लोग उसको ब्लैक मैजिक के साथ वो बोलते हैं कि ये एक ब्लैक मैजिक का हिस्सा है, लेकिन वो ब्लैक मैजिक का हिस्सा नहीं होता है। साइकिक अटैक एक डीप हीलिंग प्रोसेस होता है। किसी भी व्यक्ति के अंदर जब वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है तब हम उसको साइकिक अटैक करते हैं, उसका निकालते हैं। इसी तरह हम घर का भी साइकिक अटैक निकालते हैं, शॉप्स का साइकिक अटैक निकालते हैं। और उसको ब्लैक मैजिक के साथ इसलिए ही जोड़ा जाता है क्योंकि वो एक पावरफुल तरीका है करने का, जिसके ऊपर हम बहुत मेहनत और बहुत प्रैक्टिस भी कराते हैं, क्योंकि अगर आप उसको प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब वो आपको नहीं आएगा। सबसे बड़ी बात है कि आ भी जाएगा तो आपका डर रहेगा, उस डर को खत्म करने के लिए आपको हम क्लास में ही बहुत सारा प्रैक्टिस करवाते हैं, ठीक है। बाकी आपको क्रिस्टल्स के बारे में बताया जाता है, जितना भी आपको ज़रूरत है। क्रिस्टल्स अधिकतर पूरा ही कोर्स हमारा कंप्लीट हो जाता है इसके अंदर कि आपको किस तरीके क्रिस्टल्स को यूज़ करना है, कहाँ पर यूज़ करना है, और क्रिस्टल्स को आपने किस तरीके से चार्ज करना है, किस तरीके से उन लोगों को, उनको आपको अपने घर में रखना है, या फिर कोई पेशेंट अगर आपके पास आता है तो आप किस तरीके से उसको क्रिस्टल बेड बनाकर दे सकते हैं और किस तरीके से आप उसको प्रोग्रामिंग करके देना है, वो सब कुछ आपको उसमें बताया जाएगा। अधिकतर वो पूरा एक कोर्स ही हो जाता है, लेकिन अगर आप कोर्स करते हैं तो उसमें और भी कुछ बहुत चीज़ें होती हैं, क्योंकि देखिए क्रिस्टल्स की अपनी एक एनर्जी होती है, क्रिस्टल्स के अंदर अपनी एक पावर होती है, क्रिस्टल्स आपके आसपास की एनर्जी को गेन करता है। क्रिस्टल्स जब रिसीव करता है एनर्जी को तो वो उसको फिर खत्म भी करनी पड़ती है, एनर्जी को बाहर भी निकालना पड़ता है, फिर दोबारा से उसके अंदर एनर्जी देनी पड़ती है। तो ये सारी चीज़ों को हम उसके अंदर सीखेंगे। फैमिली मेडिटेशन, जैसे हम मेडिटेशन सभी हम सीख ही रहे हैं ना, मतलब सीखेंगे LEVEL 1 में भी, LEVEL 2 के अंदर भी, लेकिन LEVEL 3 के अंदर हम फैमिली मेडिटेशन भी सीखेंगे। ये हम अपने जैसे कार्मिक मेडिटेशन, जैसे मैंने बोला कार्मिक हीलिंग, कार्मिक हीलिंग के साथ साथ आप अपनी फैमिली के साथ भी किस तरीके से अपने जितने भी आपके घर के लोग हैं उन सबको किस तरीके से अपने टेलीपैथी के माध्यम से अपने साथ कनेक्ट करके आप उन सबको वो एनर्जी सेंड करेंगे, ये सब हम उसके अंदर सीखेंगे। reiki ग्रिड बनाना सीखेंगे, विश बॉक्स सीखेंगे। विश बॉक्स हम LEVEL 2 में भी कई बार सिखा देते हैं, LEVEL 2 या LEVEL 3 किसी भी, वो जैसे भी हमारी क्लास चलती जाएगी हम वैसे वैसे वो करते जाएंगे।
बाकी जो हमारा ग्रिड होता है उसके अंदर हमने 100 लोगों को एक साथ कैसे हीलिंग करनी है वो सब सीखेंगे। सती ग्रिड यानी कि रिलेशनशिप हीलिंग, कैसे आपने सती ग्रिड बनानी है, रिलेशनशिप हीलिंग करनी है। प्लस अनवांटेड पीपल, जैसे कि बहुत लोग हमारे जीवन में ऐसे होते हैं जिनको हम हमारी जिंदगी में नहीं चाहते हैं, लेकिन फिर भी वो हमारी जिंदगी में होते हैं और हम उन्हें कुछ भी नहीं कह सकते कि आप चले जाओ। उनको किस तरीके से चुपचाप शांति से बाहर निकालना है, ये सब चीजें हम अनवांटेड पीपल रिमूव जो हमारा है उसमें हमने सीखेंगे। लैंप हीलिंग, लैंप हीलिंग भी हम उसमें सीखेंगे कि किस तरीके से आप अपने आसपास के इन्वायरमेंट को भी लैंप हीलिंग के माध्यम से वहाँ की नेगेटिविटी को बाहर निकालते हैं। प्लस आप किसी व्यक्ति को भी कैसे लैंप हीलिंग से ठीक कर सकते हैं, उसको कैसे हीलिंग कर सकते हैं, ये सब सीखेंगे। प्लस आपका एटूनमेंट होगा। एटूनमेंट इसके अंदर आपका जो शक्तिपात, जिसको हम इंग्लिश में एटूनमेंट और हिंदी में शक्तिपात कहते हैं, ये हमारा एटूनमेंट होगा। एटूनमेंट के अंदर हम, अ, आपको मास्टर सिंबल जो है हमारा सिंबल नंबर 4, इससे हम आपको एटूनमेंट देंगे। प्लस आपकी कार्मिक हीलिंग, कार्मिक हीलिंग के साथ ही आपकी फैमिली की हीलिंग भी उसी के अंदर होगी। फिर है हमारा, अ, इसमें भी हमारी 21 डेज की लगातार हीलिंग चलेगी, लाइव हीलिंग रहेगी। टाइमिंग्स हम क्लास के अंदर डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद है हमारा LEVEL 4। LEVEL 4 के अंदर हम सीखेंगे कि किस तरीके से आपने LEVEL 1 के स्टूडेंट्स को टीच करना है, किस तरीके से आपने LEVEL 2 के स्टूडेंट्स को टीच करना है और किस तरीके से आपने LEVEL 3 के सिंबल्स को टीच करना है। जब तक आप एक हीलिंग में रहना चाहते हैं, मतलब अगर आप सिर्फ एक हीलर ही बनना चाहते हैं तो फिर आप LEVEL 3 तक करके आप हीलिंग कर सकते हैं। लेकिन LEVEL 4 में भी अपने पावरफुल सिंबल्स हैं। जैसे हम इसके अंदर हमने बोला है कि 9 पावरफुल सिंबल्स, तो वो और भी ज्यादा पावरफुल हैं, तो भी आप उसको भी अगर आप सीखेंगे तो वो आपको हीलिंग के अंदर बहुत फायदा करेंगे, ठीक है। लेकिन नॉर्मल हीलिंग आप LEVEL 3 तक कर सकते हैं, लेकिन जब आप उसको टीचरशिप में काम करना चाहते हैं, जब आप चाहते हैं कि आप किसी को सिखाएँ हीलिंग, तो आप LEVEL 4 आपके लिए जरूरी है। तो ये सब आप उसमें सीखेंगे। 9 पावरफुल सिंबल्स होंगे। अपने आप को कैसे आपने अट्यूनमेंट देना है ये आप सीखेंगे। डिस्टेंस अट्यूनमेंट, जैसे हम LEVEL 3 के अंदर सीखते हैं डिस्टेंस हीलिंग, वो तो हम LEVEL 2 में ही सीख लेंगे डिस्टेंस हीलिंग कैसे करनी है। इसी तरीके से हम LEVEL 4 के अंदर सीखेंगे कि आप डिस्टेंस में कैसे किसी को अट्यूनमेंट देंगे। जैसे कि अभी हम लोग यहाँ पे बैठ के आपको अट्यूनमेंट दे रहे हैं, देंगे। जैसे जब आप लोग हमारे साथ ज्वाइन करेंगे तो हम डिस्टेंस में ही आपको अट्यूनमेंट देंगे ना, वन टू वन में नहीं देंगे। तो आपने किस तरीके से देना है मास एट्यूनमेंट भी होता है, जिसमें बहुत सारे लोगों को मास हीलिंग कैसे करनी है, मास एट्यूनमेंट कैसे देना है, ये सब आप उसके अंदर सीखेंगे। हेल्थ एट्यूनमेंट, जैसे मैंने बोला कि LEVEL 1 के अंदर आपका 1.5 घंटे का मेडिटेशन, हीलिंग मेडिटेशन आप उसको बोल सकते हैं। LEVEL 2 के अंदर भी आपका थर्टी टू फोर्टी मिनट्स का है और LEVEL 3 में भी आपका थर्टी टू फोर्टी मिनट्स का है। लेकिन LEVEL 4 के अंदर जो आपका हेल्थ एट्यूनमेंट है, ये आपका मुश्किल से पाँच से दस मिनट, पाँच से दस मिनट का होगा प्रोसेस, जिसका मैं आपको ऑडियो बना के दूंगी और वो ऑडियो आप 21 डेज तक जब आप उसको रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे ना, तो वो आपको याद हो जाएगा। एक बार में याद नहीं होता, लगातार practice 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 makes man perfect. तो आप वो चीज वहां से सीख पाएंगे, ठीक है। उसी तरीके से जब हमारा LEVEL 5 है तो LEVEL 5 के अंदर भी how to teach reiki LEVEL 4, आपने किस तरीके से LEVEL 4 के स्टूडेंट को reiki सिखानी है, प्लस आपने किस तरीके से LEVEL 5 के स्टूडेंट्स को reiki सिखानी है, दोनों चीजें इसी में आ जाएंगी। विद्या शक्तिपात, विद्या शक्तिपात यानी कि विद्या शक्तिपात, विद्या शक्तिपात यानी कि जो हम स्टूडेंट्स को अट्यूनमेंट देते हैं मेमोरी के लिए। जैसे अब आपको पता है बोर्ड के एग्जाम्स आने वाले हैं, 11th क्लास के, 12th क्लास के स्टूडेंट्स को आप अट्यूनमेंट दे सकते हैं। और हम सब लोग भी स्टूडेंट ही हैं, क्योंकि हम सब भी सीख ही रहे हैं कुछ ना कुछ, तो अपने आप को भी हम अट्यूनमेंट दे सकते हैं। यहाँ तो मैं आप सबको दूंगी ही, जो लोग भी ज्वाइन करेंगे। बाकी आपको कैसे दूसरों को देना है वो भी इसमें आपको सिखा दिया जाएगा। मधुरम शक्तिपात इज अ रिलेशनशिप हीलिंग। जैसे हम अभी सती ग्रिड के बारे में हमने बात किया था, या हमने LEVEL 2 में भी बात करी थी रिलेशनशिप हीलिंग के लिए। तो जब भी हम आ, किसी को इस तरह की हीलिंग देते हैं तो हम उसको अट्यूनमेंट भी देते हैं। तो वो किस तरीके से हमने वो अट्यूनमेंट को देना है वो हम मधुरम शक्तिपात में सीखते हैं कि किस तरीके से हमने अट्यूनमेंट देना है। और आप सबको तो मैं दूंगी ही। समृद्धि शक्तिपात, समृद्धि शक्तिपात यानी कि अबेंडेंस, पैसा, उसमें हमने किस तरीके से हमने, जैसे हम मनी हीलिंग करते ही हैं, सीखते ही हैं, तो आपने समृद्धि शक्तिपात यानी कि अबेंडेंस के लिए आप लोगों को मैं यहाँ से अट्यूनमेंट दूंगी और आपको सिखाऊंगी कि कैसे आपने दूसरे लोगों को भी अट्यूनमेंट देना है। नेक्स्ट है हमारा introduction of money reiki symbols. Money reiki is is a part of Usui reiki, but it is not a Usui reiki. वो एक उसाई reiki नहीं है, लेकिन वो उसका पार्ट है। जैसे मैंने बोला कि जब हम LEVEL 5 में आते हैं, अच्छा यहाँ पर हम एक चीज भूल गए हैं लिखना, वो ये है कि आपको अपने खुद के सिंबल्स को कैसे क्रिएट करना है वो भी हम LEVEL 5 के अंदर सीखते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बोला कि हम LEVEL 5 के अंदर ये आ, सीखते हैं कि हम अपने खुद के सिंबल्स को कैसे क्रिएट करते हैं, उसी तरीके से जैसे जैसे नए नए मास्टर आते जाते हैं वो अपनी खुद की रेकियां reiki बनाते जाते हैं, अपने खुद के कुछ ना कुछ चीजों को क्रिएटिविटी दिखाते हैं अपनी। जैसे अभी हमारे लास्ट क्लास में किसी ने कैंडल्स की क्रिएटिविटी दिखाई कि उन्होंने सभी सिंबल्स को कैंडल्स के अंदर डाला और उसको सेल करा उन्होंने। अ, कुछ उन्होंने उसको बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से कि अ, जैसे मनी के लिए अलग तरह की कैंडल्स, उसके अंदर वो सब सिंबल्स के साथ उसको अटूनमेंट दिया और उसके अंदर वो क्रिस्टल्स भी यूज करे। इस तरीके से सभी लोग अपना कुछ ना कुछ क्रिएटिव करते जाते हैं। तो जब हम लोग अपने सिंबल्स की बनाते हैं न्यू न्यू, तो वो हमारे मनी reiki भी उसी का एक पार्ट है। जिस भी मास्टर ने, जिन्होंने भी ये स्टार्ट करी अपनी मनी reiki classes, उन्होंने इसके ऊपर काम करा, अपने सिंबल्स बनाए और फिर उसको मार्केट में डिलीवर करा। पहले खुद के ऊपर इस्तेमाल करा, फिर उसको मार्केट में डिलीवर। तो उन सब चीज़ों के बारे में मैं आपको थोड़ा बहुत एक्सप्लेन करूंगी। प्रॉपर कोर्स नहीं है, सिर्फ उसकी इंट्रोडक्शन होती है। जब आप हमारे से सीखेंगे तो मैं आपको वो सारी चीज़ें बताऊंगी। और इसके अलावा और भी बहुत कुछ डिपेंड करता है जैसे सिचुएशन के ऊपर। जैसे अभी हमारी जो पीछे क्लास थी तो हमने उनको थोड़े अलग से एक्स्ट्रा सिंबल्स भी हमने उन लोगों को सिखाए। क्या हो गया, हमने उनसे बहुत सारे वीडियो बनवाए साइकिक अटैक के, इसके उसके, उनको बोला कि अगर जो लोग देखो अपना हंड्रेड परसेंट जब आप लोग देते हो तो हमें भी अच्छा लगता है कि हम अप, आप लोगों के लिए और भी कुछ कुछ करें, है ना, आपको और अच्छा अच्छा बेहतर बेहतर बेस्ट से बेस्ट चीजें अपनी दें। तो अगर आप हमारे साथ पूरी तरह से कोऑपरेट करेंगे तो हम भी आपके साथ पूरी तरह कोऑपरेट करेंगे और जितना हमारा ये कोर्स है उससे बेहतर ही आपको मिलेगा। जब आप सीखेंगे उससे और चीजें बेस्ट ही आपको मिलेंगी, ठीक है। बाकी हमारी जो क्लास है ये हमारी सिक्सटीन्थ जनवरी से स्टार्ट होगी, एवरी ट्यूसडे सेवन थर्टी पी एम और एवरी ट्यूसडे हमारा सेवन थर्टी होगा और एवरी फ्राइडे हमारा फोर पी एम होगा, चार बजे। तीन महीने का हमारा कोर्स रहेगा, सारे हमारे जूम पर क्लासेस होंगी। और बाकी रही बात आपकी रिकॉर्डिंग्स वगैरह, ये आई थिंक रिपीट आपको फ्री है, रिकॉर्डिंग आपके पास दो साल तक रहेंगी।
और आपको सर्टिफिकेट भी अवेलेबल होगा, ठीक है। बाकी ये हमारा सारा डिटेल है। जो लोग भी न्यू पार्टिसिपेंट्स हैं उनके लिए 4737 रुपीस और जो लोग ऑलरेडी पहले से सीख रहे हैं और भी बहुत सारे कोर्सेज उनके लिए 4027 रुपीस। बाकी आप ऑफिस में बात कर सकते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आप ऑफिस में बात कर सकते हैं। ये जो आपको नंबर दे रखे हैं seven nine eight two double five two three zero one पर and second nine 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 four times nine one one nine five one nine, seven nine eight two double five two three zero one, nine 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 four times nine one one nine five one nine, ठीक है। आप इन नंबर्स पर कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आपका कोई क्वेश्चन है इस चीज से रिलेटेड तो वो आप मेरे से पूछ सकते हैं। एक मिनट रुकिए, देखिए यहीं पर है यूपीआई, तो आई थिंक अकाउंट नंबर दे रखा है, यूपीआई नहीं है। आप वहां पे बात करेंगे ना तो वहां पे आपको मालूम चल जाएगा। जो नंबर मैंने आपको बोले हैं ना, आप इन दोनों नंबर्स पे, ये जो दो नंबर्स है ना, इनके ऊपर बात कर सकते हैं। नाइन जीरो वन और triple three zero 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 nine, और ये इन दोनों नंबर्स पर भी आप एक बार बात कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, हाँ बताइए रितु जी बताइए।
मैम मैं जैसे पूछना चाहती थी मैम, जैसे हम मैं थर्ड लेवल तक reiki करती हूँ, मुझे आती है मैम, लेकिन मैं आगे सीखना चाहती हूँ जैसे मैम पूरा कोर्स, तो मैम फिर मुझे फर्स्ट से ही ज्वाइन करना पड़ेगा, सारा आप करवाओगे मैम?
देखो अगर आप फर्स्ट से ही करोगे तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि वो हमारे लिए आसान हो जाता है फिर करवाना, क्योंकि बहुत सारी चीजें बहुत सारी जगहों पे नहीं भी सिखाई जाती है या सिखाई भी जाती है, सबका अपना एक तरीका होता है, हमारा अपना तरीका है, फिर वो आपको डिस्टर्ब होगा, आपको परेशानी होगी कि आप कैसे करोगे।
तो मैम एंड में जब अगर मैं fourth level third level fourth level join करती तो फिर मुझे ऊपर पीछे का नहीं समझ में आएगा मैम ये, और सिंबल का डिफिकल्टीज होगी मुझे।
हाँ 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 जी, हाँ जी, हाँ जी।
ओके मैम, ठीक है, thank you ma'am.
Thank you.
हाँ, सबको, आप सभी को रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल होती हैं, सब लोग आप रिकॉर्डिंग्स ले सकते हैं। वो तो आपको मिलेंगी ही मिलेंगी सबको रिकॉर्डिंग्स। अगर आपका कोई मिस हो जाता है तो आप उसको रिकॉर्डिंग से कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
मैडम क्वेश्चन
हाँ जी।
फर्स्ट लेवल और सेकेंड लेवल का ये अटेनमेंट नहीं होता क्या?
आप कौन बोल रहे हैं? सबसे पहले तो अपना नाम।
मैं अ- अवनी अवनी गोस्वामी, अवनी कुमार गोस्वामी।
ओके ओके, थोड़ा सा आपका ना वॉइस बहुत धीरे आ रहा है। आपने पूछा फर्स्ट लेवल और सेकंड लेवल में
हाँ,
क्या, एक बार दोबारा बोलेंगे अपना क्वेश्चन?
एटन शक्तिपात ये नहीं होता है क्या?
होता है, होता है, LEVEL 1 में भी अटूनमेंट होगा, LEVEL 2 में भी, LEVEL 3, LEVEL 4, LEVEL 5।
अलग अलग करके होगा ना? हाँ।
LEVEL 1 में जो आपका अट्यूनमेंट होगा ना, सिंबल नंबर 1 से आपका अट्यूनमेंट किया जाएगा।
हम्म,
और LEVEL 2 के अंदर आपको symbol number 1, symbol number 2, symbol number 3, ये तीनों सिंबल्स के साथ आपका अट्यूनमेंट होगा और आपको इन तीनों सिंबल्स के बारे में प्रॉपर तरीके से बताया भी जाएगा। और LEVEL 3 के अंदर आपके, आपको जो अट्यूनमेंट होगा वो अट्यूनमेंट सिंबल नंबर 4, जो हम मास्टर सिंबल हम उसको बोलते हैं, उससे आपको अट्यूनमेंट दिया जाएगा। प्लस जितने भी आपके सिंबल्स हैं उन सभी सिंबल्स के बारे में आपको बताया जाएगा, समझाया जाएगा और उनको कैसे आपको यूज करना है वो सब आपको सिखाया जाएगा उसके अंदर। ठीक है। और LEVEL 4 के अंदर भी, अ, आपको मैंने बोला है ना कि 9, अ, सिंबल्स होते हैं जो आपको दिख-, सिखाए जाएंगे। हाँ जी, सारे लेवल्स आपके 3 मंथ्स में कवर्ड। और LEVEL 5 के अंदर हम लोग किसी भी तरह का कोई सिंबल वैसा नहीं देते हैं, लेकिन जैसे मैंने बोला है कि जिस तरीके से हम लोग काम करेंगे, आप मुझे पूरी तरीके से कॉपरेट करेंगे और अच्छे से हमारे काम को अच्छे से करेंगे, जो भी मैं आपको दूंगी करने के लिए, जैसे साइकिक अटैक के ऊपर या एट्यूनमेंट्स के ऊपर, जो सेल्फ एट्यूनमेंट है, जब आप उसको रेगुलर हम लोग यहाँ पे भी सिखाएंगे आपको, वॉइस उसमें आपको मैं ऑडियोज दूंगी, जब आप उसके ऊपर प्रॉपर तरीके से काम करेंगे तो फिर हम उसके ऊपर भी कुछ ना कुछ नया तो सीखेंगे ही, ठीक है ना। लेकिन उसी reiki के अंदर LEVEL 5 में नहीं सिखाते हैं किसी भी तरह का कोई सिंबल, ठीक है।
Thank you.
हम्म। और ये कोर्स आपका 3 मंथ्स का है, 3 मंथ्स के अंदर अंदर आपका ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। चलिए,
ठीक, thank you.
Thank you. इसके अलावा कोई क्वेश्चन है किसी का तो आप मेरे से पूछिए, अदरवाइज मैं क्लास को वाइंड अप करती हूँ।
चलिए, किसी का कोई क्वेश्चन नहीं है? चलिए ठीक है,
No ma'am. Thank you ma'am, thank you so much.
thank you, thank you, thank you.
नमस्ते मैम।
हाँ, रिकॉर्डिंग मिलेगी, मैंने आपको बोला। क्या नाम है आपका? मैम रिकॉर्डिंग मिलेगी फ्रॉम, आज की क्लास की रिकॉर्डिंग भी आ जाएगी ग्रुप के अंदर। आज की क्लास की रिकॉर्डिंग भी आ जाएगी ग्रुप के।
मैं वैसे क्लासेस कब से स्टार्ट है?
Sixteenth of January, sixteenth of January से हमारी क्लासेस स्टार्ट होंगी, ठीक है। चलिए, okay, thank you, thank you everyone.
Thank you ma'am.